तो यहाँ पे आपको एड targeting का ऑप्शन मिलता है। जब मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो आपके पास यहाँ पे पांच ऑप्शन आते हैं, audience segment, demographic, keywords, topics and placements. इन सभी को मैं एक एक करके समझाता हूँ। इस Video में मैं आपको बताऊंगा कि गूगल एड्स में audience targeting कैसे करते हैं और इसे समझाने के लिए मैं एक Display कैंपेन क्रिएट करूंगा जिसमें मैं आपको audience targeting समझाऊंगा, क्योंकि Display कैंपेन में ही सबसे ज्यादा audience targeting के ऑप्शंस मिलते हैं। कैंपेन क्रिएट करने से पहले हम कोई ऑब्जेक्टिव चूज कर लेंगे, उसके बाद हम कन्वर्जन जैसा भी वैसा रहने देंगे। अब यहाँ पे आता है सिलेक्ट कैंपेन टाइप। सबसे पहले है Search कैंपेन, जिसमें targeting की कोई खास आवश्यकता नहीं है। परफॉर्मेंस मैक्स में ऑडियंस सिग्नल क्रिएट किए जाते हैं। मैंने अपने पिछले Video जिसमें मैंने audience segments क्रिएट करना और मैनेज करना समझाया था, उसमें ऑडियंस सिग्नल कैसे क्रिएट करते हैं ये भी बताया हुआ है। Display कैंपेन में ऑब्वियसली आपको targeting के ऑप्शंस मिलते हैं, शॉपिंग में आपको नहीं मिलते हैं, Video में बहुत लिमिटेड targeting ऑप्शन मिलते हैं और डिस्कवरी में भी बहुत लिमिटेड targeting ऑप्शन मिलते हैं। तो audience targeting को डिटेल में सीखने के लिए Display कैंपेन एक बेहतरीन कैंपेन है। तो मैं Display को सिलेक्ट करता हूँ। यहाँ पे आप वेबसाइट की डिटेल डाल देंगे, कुछ भी नाम डाल के हम आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों हम यहाँ पे आ जाते हैं कैंपेन सेटिंग पे, इसको हम ऐसे एज इट इज रहने देते हैं। मैं सीधे आपको लेके आता हूँ targeting पे। targeting में सबसे पहले आपको मोटे मोटे दो ऑप्शन मिल रहे हैं, ऑप्टिमाइज targeting या एड targeting. अगर आप कुछ भी targeting सिलेक्ट नहीं करते हैं तो ऑप्टिमाइज targeting के हिसाब से आपका एड चलेगा, क्योंकि आप जिस लैंडिंग पेज पे लेके जा रहे हैं उसके कीवर्ड्स और उस पर दी गई इन्फॉर्मेशन के बेसिस पर टारगेट करेगा। खैर, ये करना होता तो हम इस Video को बनाते ही क्यों। मैं आपको बताऊंगा कि आप प्रॉपर और डिटेल targeting कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एड targeting का ऑप्शन मिलता है। जब मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो आपके पास यहाँ पे पांच ऑप्शन आते हैं, audience segment, demographic, keywords, topics and placements. इन सभी को मैं एक एक करके समझाता हूँ। सबसे पहले आता है audience segments. जब मैं इस पे क्लिक करूंगा तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं, Search या ब्राउज। जैसे कि पिछले Video में हम एक एग्जाम्पल के तौर पे एक प्रोडक्ट को लेके चल रहे थे, ऑफिस चेयर। तो यहाँ पे भी मैं मान लेता हूँ कि मेरे को ऑफिस चेयर से रिलेटेड अपने Display एड्स चलाने हैं। तो जब हम ब्राउज में जाते हैं तो हमारे पास ये कुछ ऑप्शन रहते हैं। सबसे पहला है हु दे आर, इसको हम क्लिक करेंगे। इसमें आपको डेमोग्राफिक ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि उनका पेरेंटल स्टेटस क्या है, क्या वो पेरेंट्स हैं या नहीं है, उनका मैरिटल स्टेटस क्या होना चाहिए, एजुकेशन स्टेटस क्या होना चाहिए। मतलब आप जिनको टारगेट कर रहे हैं या आपका एड जिन लोगों को पहुंचाया जाए उनका मैरिटल स्टेटस क्या होगा या उनका एजुकेशनल स्टेटस क्या होगा या उनका होम ओनरशिप स्टेटस क्या होगा। मैं वापस आता हूं। दूसरा ऑप्शन आपको मिलता है what their interest and habits are. ये ब्रॉड लेवल पे अगर आपको targeting करना है या अवेयरनेस फैलाना है तो उस केस में आपके लिए ये यूजफुल हो सकता है। इसमें आपको ऑप्शन मिलते हैं जिनमें लोगों के इंटरेस्ट हो सकते हैं, जैसे बैंकिंग एंड फाइनेंस। इसको अगर मैं ड्रॉप डाउन करता हूँ तो यहाँ पे आपको एक ही ऑप्शन मिलता है, अविड इन्वेस्टर्स। ऐसे ब्यूटी एंड वेलनेस को मैं ड्रॉप डाउन करता हूँ तो यहाँ पे beauty mavens and frequently visit saloons. Home garden को अगर मैं ड्रॉप डाउन करता हूँ तो यहाँ पे do it yourselfers, home decor enthusiast. मैं बैक करता हूँ। दोस्तों एफिनिटी ऑडियंस को आप केवल तभी टारगेट करेंगे जब आपको बहुत ब्रॉड लेवल पे अवेयरनेस फैलानी है। इन शॉर्ट आपको इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। अब आता है what they are actively researching और planning in market and live events. दोस्तों in market and live events audience अधिकतर बहुत यूजफुल होती है और अच्छा रिजल्ट देती है। यानी कि जो इस समय करंटली किसी प्रोडक्ट के बारे में या किसी सर्विस के बारे में सर्च कर रहे हैं या उनकी लाइफ में कोई ऐसा इवेंट है जिसमें उस प्रोडक्ट या सर्विस की उनको रिक्वायरमेंट होगी। तो हम इस पर क्लिक करेंगे। इन मार्केट में आपके पास काफी ऑप्शन आते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ ब्यूटी एंड पर्सनल केयर पर अगर मैं ड्रॉप डाउन को सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन आ रहे हैं bath products, hair care products, makeup, cosmetics. यानी कि इन प्रोडक्ट्स को अगर कोई ढूंढ रहा है मार्केट में प्रेजेंटली करंटली तो उनको आपके एड्स दिखाए जाएंगे। इसी तरीके से बिजनेस एंड इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स पे अगर मैं ड्रॉप डाउन करूंगा तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है food service equipments and signage. Back करता हूं मैं। इसके बाद दोस्तों आपके पास ऑप्शन आता है how they have interacted with your business. इसका मतलब हुआ अगर वो आपकी वेबसाइट पे या आपके ऐप पे या आपके यूट्यूब चैनल पे आ चुके हैं और कुछ इंटरेक्शन किया है, यानी कि कोई पेज विजिट किए हैं या कोई Video देखा है या ऐप पे आके ऐप का कुछ यूज किया है, तो उस बेसिस पे भी आप उनको टारगेटिंग कर सकते हैं। इसलिए ये कहलाता है योर डेटा सेगमेंट, जिसको मैंने और डिटेल में अपने पिछले Video में बताया है। तो इस पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलते हैं कस्टम कॉम्बिनेशन या वेबसाइट विजिटर्स। वेबसाइट विजिटर्स को आप ड्रॉप डाउन करेंगे तो जितनी भी ऑडियंस जो आपकी वेबसाइट विजिटर या वेबसाइट विजिटर की कस्टमाइज ऑडियंस अगर आपने क्रिएट करी है तो वो यहाँ पे आपको दिख जाएगी। जैसे कि मैं इसको ड्रॉप करके नीचे जाता हूँ तो ये हमने पिछले Video में एक ऑडियंस क्रिएट करी थी टेस्ट वन ऑफिस चेयर, तो ऑफिस चेयर की ऑडियंस आपको यहाँ पे ये मिल रही है, जिसका साइज जीरो है क्योंकि मैंने आपको बताया था मेरी वेबसाइट पे कोई ऑफिस चेयर नहीं है। इसके नीचे आपको दोस्तों अब दो ऑप्शन मिलते हैं, your combined audience segments, your custom audience segments. ये दो ऑप्शन के अंदर आपको ऑडियंस तब मिलेंगी जब आपने कोई कस्टम ऑडियंस या कंबाइंड ऑडियंस क्रिएट करी हो, अदरवाइज आपको इसके अंदर खाली मिलेगा। तो ये था दोस्तों ब्राउज वाला सेक्शन। अब मैं सर्च पे जाता हूँ। अगर आपका ट्रेडिशनल या बेसिक या सिंपल प्रोडक्ट है जैसे लोग सर्च करते हैं तो आपके लिए सर्च का ऑप्शन सबसे बेस्ट रहेगा, क्योंकि यहाँ डायरेक्ट आप अपने प्रोडक्ट का नाम लिख सकते हैं और गूगल आपको खुद ही सजेस्ट कर देगा कि कौन सी ऑडियंस आपके काम की हो सकती है। जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ चेयर, जैसे ही दोस्तों मैंने यहाँ पे चेयर लिख के एंटर करा, मेरे को यहाँ पे ये बता रहा है कि आपकी एक कस्टम ऑडियंस बनाई हुई है जो कि आपकी खुद की ऑफिस चेयर नाम की। इसके अलावा आप नीचे देख सकते हैं इन मार्केट ऑडियंस में भी आपको चेयर्स और इन मार्केट ऑडियंस में आपको ऑफिस चेयर्स वाली ऑडियंस मिल रही है, यानी कि जो लोग ऑलरेडी ऑफिस चेयर सर्च कर रहे हैं। तो अगर मैं यहाँ से ऑफिस चेयर सेलेक्ट कर लेता हूँ तो इन मार्केट ऑडियंस टारगेट हो गई, ये मैंने कस्टम ऑडियंस बनाई हुई है, ठीक है। और मैं नीचे स्क्रॉल करके देख लूंगा क्या मुझे लगता है कि कोई बहुत ही ज्यादा रिलेवेंट है टू माय ऑडियंस, जैसे ऑफिस फर्नीचर हो गया। तो अब आप देख सकते हैं जो भी आपने ऑडियंस सेलेक्ट करी वो यहाँ पे आ गई, ऑफिस चेयर वाली आ गई है, इन मार्केट के अंदर ऑफिस फर्नीचर आ गया, कस्टम के अंदर ऑफिस चेयर आ गया, और इनको आप डन कर देंगे तो ये आपकी ऑडियंस सेलेक्ट हो जाएगी इस तरीके से। अब दोस्तों ये ऑडियंस सेगमेंट वाले ऑप्शन यहाँ पे रह गए, बाकी ऑप्शंस नीचे आ गए। एड टारगेटिंग पे मैं फिर से दबाऊंगा, यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस बचे हुए हैं जो मिल रहे हैं। दोस्तों मैं यहाँ पे आपको सारे ऑप्शन को डिटेल में बता रहा हूँ, इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है आपको किसी एक ही कैंपेन के अंदर सारे ऑप्शन यूज करना है, क्योंकि हर ऑप्शन एक तरीके से एक फिल्टर का काम करता है। अगर आप ज्यादा फिल्टर लगा देंगे तो हो सकता है आपका ऐड किसी को भी ना दिख पाए, तो आपको ब्रॉड रखना भी जरूरी है। तो कोशिश कीजिएगा आप इनमें से किसी एक ही ऑप्शन को यूज करें या ज्यादा से ज्यादा दो, या अगर आप बहुत ही समझदार हैं और बहुत ही सटीक तरीके से टारगेटिंग करना जानते हैं तो ही आप ज्यादा ऑप्शंस का यूज करेंगे, अदरवाइज यूजुअली हम एक या दो ऑप्शंस का यूज करके ही हमारा काम बन जाता है और मोस्टली एक ही ऑप्शन का यूज करते हैं। अब हम देख लेते हैं डेमोग्राफिक में, इसको मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ दोस्तों गूगल आपको ऑप्शन देता है कि आप जेंडर चूज कर सकते हैं, किसी की भी एज चूज कर सकते हैं, पेरेंटल स्टेटस चूज कर सकते हैं और उसकी हाउस होल्ड इनकम यानी कि वो किस लेवल का कमाता होगा, forty fifty percent top rich लोगों में होगा या टॉप टेन परसेंट रिच लोगों में होगा, ये उसकी हाउस होल्ड इनकम के बारे में बता रहा है, ये उसके एज ग्रुप के बारे में बता रहा है। तो अगर आपको क्लियरिटी है कि आपका प्रोडक्ट किस एज ग्रुप के लोग लेंगे या लेते हैं, उसी केस में आप इसमें से कुछ करेंगे, अदरवाइज इसको आप एज इट इज छोड़ दें। अब दोस्तों अगला ऑप्शन है कीवर्ड्स, इस पर मैं क्लिक करूंगा। यहाँ पे आप कीवर्ड्स डाल सकते हैं। दोस्तों कीवर्ड्स में आप जब भी कोई कीवर्ड डालते हैं तो गूगल आपके ऐड को उन वेबसाइट्स पे, उन एप्लीकेशंस पे दिखाने की कोशिश करेगा जहां पे या तो ये कीवर्ड्स होंगे या ऐसे लोग विजिट करते होंगे जो इन कीवर्ड्स में इंटरेस्टेड होंगे। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे ऑफिस चेयर डालता हूँ तो अगर कोई ऐसी वेबसाइट या वेब पेज है जिस पे ऑफिस चेयर के बारे में लिखा हुआ है और वहां पे ऐड दिखाया जा सकता है तो गूगल आपका ऐड वहां दिखा सकता है। दूसरी बात, अगर वहां पे ऑफिस चेयर के बारे में कुछ भी नहीं है लेकिन जो पर्सन विजिट किया है वो ऑलरेडी अगर मार्केट में ऑफिस चेयर के बारे में रिसर्च कर रहा है तो उस पर्सन को भी वहां पे आपका ऐड दिखाया जा सकता है क्योंकि वो उस कीवर्ड में या उस प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हो सकता है। वापस से मैं एड टारगेटिंग पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे अब दो ऑप्शन बचे हैं, टॉपिक। टॉपिक पे जब मैं क्लिक करता हूँ तो दोस्तों टॉपिक पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे टॉपिक्स मिलते हैं। इन टॉपिक्स को अगर आप सिलेक्ट करेंगे तो इन टॉपिक्स से रिलेटेड वेबसाइट्स, ऐप्स या वीडियोस के अराउंड आपका एड दिखाया जाएगा। जनरली टॉपिक टारगेटिंग अगर आप करेंगे तो ये बहुत ही ब्रॉड टारगेटिंग हो जाएगी, बहुत सटीक नहीं रहेगी, तो इसको हम यूजुअली अवॉइड करते हैं। फिर भी सर्टेन केसेस में अगर आपको लगता है कोई निशाना नहीं लग रहा है तो आप टॉपिक टारगेटिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों प्लेसमेंट टारगेटिंग। दोस्तों प्लेसमेंट टारगेटिंग में आप एग्जैक्टली वेबसाइट, वीडियो या ऐप को चूज कर सकते हैं और गूगल को बता सकते हैं कि इन्हीं वेबसाइट, ऐप्स या वीडियोस पे मेरा ऐड चलाया जाए। उसको करने के लिए अगर आप यहाँ पे कोई भी वर्ड लिखते हैं, फॉर एग्जाम्पल हमारा जो वर्ड है ऑफिस चेयर, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए यहाँ पे वेबसाइट का ऑप्शन है, यूट्यूब चैनल्स का ऑप्शन है, यूट्यूब वीडियोस का ऑप्शन है, ऐप्स का ऑप्शन है, ऐप कैटेगरीज का ऑप्शन है। अब मैं जैसे यहाँ पे ऑफिस चेयर लिखता हूँ तो ऑफिस चेयर से रिलेटेड जो भी ऑप्शन अवेलेबल होंगे वो मुझे यहाँ मिल जाएंगे। तो देखिए मैंने ऑफिस चेयर लिखा तो उस पर मुझे ऑप्शन नहीं मिले तो मैंने केवल उसको चेयर कर दिया। जब चेयर लिखा तो ये मुझे बता रहा है कि वेबसाइट के दो सौ से ज्यादा ऑप्शन है, यूट्यूब चैनल के एक हज़ार से ज्यादा ऑप्शन है, यूट्यूब वीडियोस के एक हज़ार से ज्यादा ऑप्शन है, कुछ ऐप्स के ऑप्शन भी है और कैटेगरीज के भी ऑप्शन भी है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं वेबसाइट चूज करता हूँ तो यहाँ पे कई वेबसाइट ऐसी हैं जो चेयर वर्ड का यूज कर रही होंगी तो वो यहाँ पे Display हो रही है और इसके आगे ये बता रहा है कि कितने इंप्रेशन वहाँ पे दिखाने की पॉसिबिलिटी है पर वीक। तो अगर इसमें से अगर आप किसी वेबसाइट को जानते समझते हैं या उसको चेक करें तो ही उसको आप सेलेक्ट करना, अननेसेसरी किसी भी वेबसाइट को सिलेक्ट मत कर लेना क्योंकि हो सकता है उस पर चेयर लिखा हो लेकिन वो बिल्कुल भी चेयर से रिलेवेंट ना हो। ऐसे ही आपको यूट्यूब चैनल्स का भी ऑप्शन मिल रहा है। यूट्यूब चैनल्स के बारे में भी यूट्यूब चैनल्स का नाम आप यहाँ पे देख सकते हैं और उनको यूट्यूब पे सर्च करेंगे। अगर आपको लगता है कि ये, कि ये रिलेवेंट यूट्यूब चैनल है तो ही आपको इसके ऊपर अपना ऐड चलाना, अदरवाइज आप उसके ऊपर आप अपना ऐड ना चलाएं। ऐसे ही आपको यूट्यूब वीडियोस का भी ऑप्शन मिलता है। यूट्यूब वीडियोस में भी जिन भी वीडियो के टाइटल में अगर चेयर लिखा हुआ है तो वो वीडियो आपको यहाँ पे लिस्ट में दिख रहे हैं। अगर आपको लगता है कि ये रिलेवेंट वीडियो है तो आप उनको सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों प्लेसमेंट टारगेटिंग बहुत ही सोच समझ के करने वाली चीज है। अगर आपको पता है और अगर आपके पास बहुत बड़ी एक लिस्ट है जो कि एकदम रिलेवेंट है और आपको पता है कि आपके कस्टमर ऐसी वेबसाइट या ऐसी ऐप्स या ऐसे वीडियोस देखेंगे या देखते होंगे तो ही आप उस प्लेसमेंट टारगेटिंग को करें तो ही आपको फायदा होगा। अदरवाइज ऐसा भी हो सकता है कि आपका ऐड ही ना चल पाए क्योंकि वो टारगेटिंग सही नहीं जा रही, या ऐसा हो सकता है कि आपका ऐड चले पर आपको रिजल्ट बिल्कुल ना मिल पाए। तो ये थे दोस्तों Display एड्स के अंदर सारे टारगेटिंग ऑप्शन। इन्हीं ऑप्शंस में से कुछ कम ज्यादा आपको बाकी टाइप ऑफ कैंपेन में मिल जाते हैं। और अगर आप पहली बार इस Video को देख रहे हैं तो आप इसके पहले पब्लिश किए गए ऑडियंस सेगमेंट वाले Video को भी जरूर देखें, तभी आपका पूरा ऑडियंस से रिलेटेड पैकेज कंप्लीट होगा। अगर आपको गूगल एड्स में कोई सर्विसेज चाहिए, कोई डाउट है, या अगर आप मेरे कोर्सेज से सीखना चाहते हैं तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं।